महें इसलामुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम साज मुम्रा में उस वक्त हरकम मच गया जब मुम्रा में एक और क्रोना संक्रमण का मरीज पाया गया मुम्रा में क्रोना संक्रमण के मरीजों की संख्या अब बढ़ते ही जा रही है और उसी परिवार के बाकी आठ सदस्यों को ठाने में आइसलेट किया गया है और 37 साल के बेक्ति को ठाने के ही सिविल अस्पताल में भरती किया गया है आपको बता दे कि दादी कालोनी में विक्नहरता और मुसकान अपार्टमेंट में भी इसके पहले दो क्रोना संक्रमण बेक्ति पाये गए थे शबनम अपार्टमेंट में रहने वाले नव लोग भी उन्ही के रिस्तेदार है अब मुम्रा में क्रोना संक्रमत की संख्या बढ़कर तीन हो गई है जिसमें से एक 57 साल के बिक्त की मौत हो चुकी है आपको ये भी बता दें कि आज दोपहर में ही शबनम अपार्टमेंट से इन नव लोगों को टीमसी के आईदिकारी इमारत से ले जाकर 8 लोगों को आईसलोट किया गया और 37 वर्सिये क्रोना संक्रमण को सिविल अस्पताल में भरती किया गया है शबनम इमारत के गेट पर टीमसी ने ताला लगा कर इसे सील कर दिया है या तक कि इसे शबनम इमारत में अमार हॉस्पिटल भी है बगर पूरी तरह से इमारत सील कर दी गई है और इन नव लोगों में से 5 बच्चे हैं अब मुम्रा में भी क्रोना अपना पैर फैलाते जा रहा है एक के बाद एक लगातार 3 क्रोना संक्रमण के केस सामने आ चुके हैं सासन पर सासन जो दिशा निर्देश दे रही है उसका पालन करना बहुत जरूरी है लोगों के घरों में ही रहना बहतर है और इस बीमारी से घर में ही रहकर लड़ा जा सकता है मगर आपको बता दे कि शबनम अपार्टमेट में जो 9 लोग है उसमें से 37 वर्षिये जो बेकती है उसे क्रोना संक्रमण पाया गया है और उसे सिविल अस्पताल में भरती किया गया है मगर इन 9 में से 5 बच्चे भी है और सभी 8 लोगों को आईसोलेट किया गया है तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहार टाइम से ताजा तकिन खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें